मध्यप्रदेश की पूर्व सरकार के केबिनेट मंत्री पी सी शर्मा ने पत्रकारों से चर्चा में बताया कि जो रोज ट्रांसफर पोस्टिंग हो रही है इस पर भी चुनाव आयोग को रोक लगाना चाहिए। भोपाल के मंत्रालय पर भी चुनाव आयोग आचार संहिता लगाए क्योंकि यहां से पूरे मध्यप्रदेश में ट्रांसफर हो रहे हैं। पूर्व मंत्री शर्मा ने भाजपा और शिवराज पर कई आरोप लगाए। भोपाल से ताहिर खान की रिपोर्ट।
कांग्रेस ने वचन पत्र दिया था दो हज़ार अठारह के चुनाव में, कमलनाथ जी ने, जो कांग्रेस के हमारे अध्यक्ष हैं, और उसी वचन पत्र को उन्होंने कहा है कि अब संकल्प लेते हैं कि उस वचन पत्र को पूरा करना है। जो अट्ठाईस विधानसभा में जो बातें कही गई हैं, जो कमी है वो तो पूरा करेंगे, लेकिन मध्यप्रदेश में चाहे किसानों के ऋण माफ़ी का मामला हो, सौ रुपये सौ यूनिट बिजली का मामला हो, युवाओं को रोजगार का मामला हो, सत्तर परसेंट प्राइवेट उद्योगों का मामला हो, ये बीजेपी केवल नकल कर रही है। और वचन पत्र में पंद्रह महीने में जितनी बातें कही थी, चाहे वो किसानों की ऋण माफ़ी, जो कमल पटेल जो कृषि मंत्री है उन्होंने विधानसभा में भी इसको माना है, और ये इनका संकल्प नहीं है, न कोई वचन है, इनका केवल है झूठ पत्र, जिसका नाम दूंगा मैं झूठ पत्र। जितनी भी झूठ बातें, क्योंकि पंद्रह साल में इन्होंने चाहे पचास हज़ार रुपये ऋण माफ़ करने की बात कही हो दो हज़ार आठ में, वो नहीं की है किसानों के। और किसानों की जो ऋण माफ़ी हो रही थी, जो एक जून से दो लाख तक के किसानों का ऋण माफ़ होना था, उस पर इन्होंने रोक लगा दी। और अगर मामला लें यहाँ पर भोपाल और बगल में रायसेन, तो जो मुआवजा मिला है वो सांची में तो मिल गया, लेकिन भोपाल के जो किसान हैं उनको नहीं मिला। वो बीजेपी बोलती है रोज़ कि वो पच्चीस तो वही के वही रहेंगे, तो वो झूठ बोल रही कि ये झूठ बोल रहे हैं? झूठ दो में से एक चीज़ झूठ है, तो कौन सी झूठ है वो बीजेपी क्लियर करे। सवाल यह है कि किसान को आज ज़रूरत है, कब नौ मन तेल होगा और कब राधा नाचेगी। वो दो रुपये चार रुपये के जो दिए हैं, और ये बार बार एक झूठ और बोलते हैं, ये फसल बीमा का पैसा भी कमलनाथ जी की सरकार में जमा हुआ था जो दिया गया है। इसमें इस सरकार का कोई रोल नहीं है। इस सरकार के पास पैसे नाम की चीज़ है नहीं। हर महीने एक हज़ार करोड़ का लोन लेते हैं और कहाँ भ्रष्टाचार में निपटा देते हैं पता ही नहीं लगता।
भी हैं और वो साड़ी बांट रहे हैं महिलाओं को, वीडियो वायरल हुआ है सोशल मीडिया पर।
मैं कह रहा हूँ ना, ये सब इनके पास सेकंड दूसरी किस्तें और आ गई है और उसका मिसयूज़ कर रहे हैं। इन सब की जानकारी चुनाव आयोग को देंगे। और मैं समझता हूँ कि सब जगह आ रहा है, मीडिया में आ रहा है, समाचार पत्रों में आ रहा है। चुनाव आयोग को खुद संज्ञान लेना चाहिए। और जो रोज़ ट्रांसफर पोस्टिंग हो रही है अभी, इस पर भी रोक लगाना चाहिए। ये भोपाल के मंत्रालय पर भी चुनाव आयोग जो है आचार संहिता लगाए, क्योंकि यहाँ से पूरे मध्यप्रदेश के वो हो रहे हैं। और कर्मचारियों की लगातार मांग चल रही है, उस पर आज तक इन्होंने कोई निर्णय नहीं लिया। पाँच परसेंट डी ए का मामला है, उनके सातवां जो वो था उसका एरियर्स मिलना था वो नहीं हो रहा, पेंशनर्स का कुछ नहीं हो रहा है। ऐसा कोई वर्ग नहीं है मध्यप्रदेश में जो परेशान ना हो।
देखिए, बसों का मामला हो, चाहे स्कूल का मामला हो, फीस का, चाहे दशहरा मनाने का मामला हो, ये कोई फैसले ले ही नहीं पा रहे हैं और पूरी तरह सरकार फेल हो गई। आज मध्यप्रदेश में आज की तारीख में कोई सरकार नहीं है, यहाँ कोई कानून व्यवस्था नहीं है। पंद्रह दिनों के अंदर सात गे, गैंग रेप हुए हैं। ये मध्यप्रदेश रेप स्टेट बन चुका है। यहाँ कल अशोका गार्डन में, कल ही पिपरिया में और केसेज आए। कल हम लोगों ने धरने दिए थे पूरे मध्यप्रदेश में कमलनाथ जी के निर्देश पे इस मामले में। हाथरस से लेके मध्यप्रदेश के इन उसमें महिलाएं सुरक्षित नहीं है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ये का नारा केवल देते हैं मुख्यमंत्री, लेकिन आज सबसे बुरी हालत बेटियों की मध्यप्रदेश में है, न वो पढ़ पा रही। कल मेरे पास एक फ़ोन आया आ, एक किसी अननोन आदमी का कि ट्रेन से बीना जा रही थी महिला, उसका पता लग नहीं रहा। डेली इस तरह के मामले हो रहे हैं, छोटी छोटी बच्चियों के साथ रेप हो रहे हैं। वहाँ स्टेशन पे अभी एक महिला जो भीख मांगने वाली है उसका मर्डर, रेप करके मर्डर हो गया। उसके अलावा ये चार बच्चियां तीन दिन से गायब है, उसका अभी तक कोई पता नहीं भोपाल से। कुल मिलाकर ये कानून व्यवस्था ध्वस्त हो गई, पुलिस से और प्रशासन से कोई डर नहीं रहा है और इसलिए ये सब चीज़ें हो रही। गुंडे बदमाशों को बीजेपी सरकार का संरक्षण है, इनके नेताओं का संरक्षण है, इसलिए खुलेआम कोई सा भी माफिया हो वो सब माफिया एक्टिव हो गए हो, चाहे रेत माफिया हो, चाहे भूमि माफिया हो, चाहे शराब माफिया हो या गुंडा माफिया हो, ये सब एक्टिव है सब मध्यप्रदेश।
मुंगावली से बीजेपी के सम
द्वारा राहुल गांधी को वी I P किसान बताया जा रहा है, जिस तरह से वो ट्रैक, ट्रैक्टर से रैली निकाली है ना,
ट्रैक्टर से रैली निकालने वाले हैं राहुल गांधी, तो
ये ये पंजाब है, वहाँ कांग्रेस की सरकार है और हर घर में वहाँ ट्रैक्टर है, वहाँ लोग ट्रैक्टर से ही चलते हैं। तो राहुल गांधी जी उनके मुख्यमंत्री जिन्होंने पूरे सब किसानों को ट्रैक्टर दिला दिया, तो ट्रैक्टर भी चलेंगे, आपको हल पे थोड़ी चलेंगे।
तो उसको सर ट्रैक्टर कम सोफा बताया जा रहा है, ट्रैक्टर कम सोफा बताया जा रहा है।
देखिए, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ने बता दिया पूरे देश को कि किस तरह से एक मजबूर परिवार में जाकर उसकी हिम्मत बढ़ाते हैं वो। बाकी तो नौटंकी हो रही है और वो योगी जी के अब उस चीज़ को डाइवर्ट कर रहे हैं। ई डी दुनिया में कुछ भी हो जाए हिंदुस्तान में, बोले ई डी को जानकारी दे दो, ई डी इसकी जांच करेगा, चाहे वो उसका मामला, उसको सुरक्षा दे नहीं रहे। कंगना को जेड सिक्योरिटी की वो है, लेकिन उस परिवार को सुरक्षा नहीं दे रहे हैं। ये प्रियंका गांधी ने खुद लट सहे हैं वहाँ पर, वहाँ गई हैं, इसलिए वी I P किसान कहना ये बेमानी है। राहुल गांधी और प्रियंका गांधी जिस तरह से आज लड़ाई लड़ रहे हैं और प्रियंका गांधी जिस तरह से लड़ाई लड़ रही है, इंदिरा गांधी की याद पूरे हिंदुस्तान को आज आ रही है। बेलची में जिस तरह से इंदिरा गांधी हाथी पे चढ़ के गई थी, उसी तरह लट्ठों के बीच में, पुलिस के लठैतों के बीच में वो वहाँ गई और उस उस बिटिया के परिवार से हाथरस में वो मिल के आई है।
भैया बीजेपी का
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।